हेलो प्रेट्स माईने में इस रिश्वर वास्तो एंड वेलकम तो माई यूटीब चानल ख्रेशी क्रीट यू चल चल तो आज की इस वीडियो में मैं करने वाली हूं वैसे तो रिव्यू भी करूंगी पर ये पूरी तरीके से ट्राइएंड टेस्टेज रिव्यू है तो मैं यूज करने वाली हूं सेंड वोटनिका के हैर के रेंज पूरे वन मन तक तो मेरा क्या एक्स्पिरियेंस है क्या है यह सारा मैं वीडियो में शेयर करूंगी तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो लेकिन उसके पहले जिसने मेरे चानल को अभी तक सब्सक्राइ मेरे बालों के कंडिशन कुछ ऐसी थी अब मैं आपको स्टेप बैस्टेप प्रोसेजर बताती हूं कि मैं इसे कैसे यूज किया है वन मन तक तो सबसे पहले हम भी यूज करने होला है संबोटनिका का मारकन आवगन हैर और इसे खास पात है कि यह सारा नाचर इंग्रीडिय अब इसे क्या होगा कि आपकी जो स्काल्प है वह भी बहुर अच्छी तरीके से नरिश्मिया इसको भी बहुर अच्छी से नरिश्मन मिल जाएगा यह आपको बालों को डूपली नरीश करता है फ्रीस फ्री बनाता है और जैसे कि अभी मैं इसको रेगुलर बेसिस पर वाल्यूम भी थोड़ा बढ़ गया है थोड़े थीक हो गया है और यह डैंडर पर भी बहुत अच्छी तरीके से वर्क करता है सो इसको रेगुलर बेसिस पर अपलाए करना बहुत अच्छा रहता है बालों के लिए मैं अस कोंब की हैट से अपने रूब पर देल लगा लि करता है तो चलिए अभी नेक्स पर देखते हैं तो के तो सेकेंड स्टेप में हम लोग ग्यूज करने वाले हैं सेंट बाटनिका का मोरकन आरगन हैर शांपू इसमें कोई हामफुल क्यामिकल नहीं है वैसे था सेंट बाटनिका के कोई प्रोड़क में क्यामिकल्स नहीं होत है अगर का अगर हैं उपकर और अलाग जैसे की अगर आपके बाल जो हैं ड्राइड बूत्फार्त करेंगा अपके बालों को बहुत आथा स्मूध बनाता है तो आपको बालों को हाथ लगा कर द ingen come 시new basically she si agency याहने स्को यूद्व करके मुझि मेरे बाल ज quickly it's fine tired श्यांव divers तो इस इस तो पने विज़ करने लिए सेंडवाटनीका का मॉलक्तन आउडन आई हैर मास्क हैर मास्क जो है में जंडरली वीक में एक ही बार लगाती हूं वरना शेंपू के बाद डारेक्ली कंडिशनर कर देती हूं अब जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने हैर वाच कर लिया और मेरे बाल जो है कितने अच्छी शाइनी लग रहे है अब इसके बाद में हैर मास्क लगाऊंगी यानि बालों को थोड़ असर ड्राय होने दे उसके बाद में हैर मास्क लगाए तो ज्यादा अच्छी से असर करता इसमें है, विटामिन बी 5 दर्टे की आपके बालों को बहुत अच्छी सी माड़िश करेगा और बल कि आपके बाल जो है वो ड्रायन नहीं रहते हैं आपको बालों को जो है फ्री बना देता है मैनेजबल बना देता है मुझे बहुत अच्छा लगता है है मास्क लगाना तो मैं संडे इसको लगाती हूँ तो उस दिन मेरे बाल गया याने गुड हैर डे होता है मेरे संडे जनरली इस मास्क को आप 10 मिनुट्स तक लगे रहना दीजिए और यार वाश कर लिजिए अब इस स्टप में हम लोग उसकरने वाले है संड बापने का मोड़का नौकन कंडिशनल जो कि आपके बालों को डुपली नरिश करता है आपके बालों को हाइडरेट रखता है और विस वज़े से आपके बाल जो है वो फ्रीज़ी रहते है और मानेजबल रहते है और इसकी यह है कि यह हाल जो है टाइप होता है उस पर सूट करता है जो लास्टप में फॉलो करती है वह संड बातनीका का मोड़कन आर्गन का है सिर्म अब हैर सिर्म जो है वो मेरे जो है बहुत जादा इंपॉर्टेंट स्टेप है क्योंकि मुझे उसकी बाद में बाल में बहुत संड बाल में एज़ दल में जादेश देख सर्सा अब करते हैं इसमन पार अफ исслед अवची तरीके से एक दुसे कांपलिमेंड करते हैं तो भॉत चिजह के से शाध कांपलिमेंच करते अफू करते हैं और आपको कि प्रॉपर लोग कियानिोग cheesy कर्षा देही था करें करण आपके बालों कर देशा आपके बालों कि अ Но कई हम पर यह जैसे दिप इसमेंपन पर दो आपके स्मूटो बनाता है दो बनाता है मेरा परस्वेल एक्सपीरियंग जो है सेंग बरतनिका के प्रोड़क्स के साथ बहुत अच्छा रहा है इसके तरह मैंने हैर फॉल रेंग यह सोचा था उसका भी रिव्यू करूँ बट यह उसकर तक वह खत्म हो गया पर अभी मैंने सोचा कि इसका पहले हुमें है वह बहुत जादा अच्छो लगेंगे अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइप कीजिए आपके कोई सजेशन है तो वह आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिकर बता सकते है और आप किस टाप के वीडियो और देखना चाहते हैं यह भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिकर बता सकते है यसे कि जैसे कि मुझे आइडिया हो जाएगी कैसे वीडियो बनाने है और प्लीज मेरे वीडियो को शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्स्राइब कीजिए थैंक यू सो मच पर वाचिंग क्रिजिक वीडियो चंचल तिल देन बाइबा बाइ